तो दोस्तों बात करें तो यहाँ Xiaomi ने अपना एक नया Mi TV लॉन्च कर दिया। वैसे बात की जाए तो Xiaomi की जो Mi TV है वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है इंडिया में और लाखों की क्वांटिटीज़ में वो अपने टीवीज़ को बेचते हैं। लेकिन अभी जो उनका जो नया टीवी आया ना, ये देखा जाए तो उनकी प्रीमियम कैटेगरी का टीवी है। वेल प्रीमियम इसलिए भी क्योंकि Xiaomi ने अभी तक जितने भी टीवीज लॉन्च किए ये थोड़ा सा महंगा भी है और इसके अंदर थोड़ी सी एडवांस टेक्नोलॉजीज भी देखने को मिल रही है जो उस टीवी को थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ भी बना देती है। और यहाँ पे हमें छोटे मोटे छोटे से gimmicks वगैरह भी देखने को मिलता है। चलिए इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं और पता लगाते हैं Xiaomi का जो नया Mi QLED 4K TV क्या खरीदना चाहिए, वर्थ है कि नहीं है, सारी बातें करने वाले। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले बात करते हैं Mi TV 4K QLED की के पैनल के बारे में। यस ऑब्वियसली यार जो पैनल होता है यार वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। और देखा जाए तो रेगुलर IPS LCD या फिर नॉर्मल LED LCD की जगह इस बार उन्होंने QLED use की है। QLED इससे पहले आपने वन प्लस के टीवीज में भी देखी होगी, काफी सारे दूसरी कंपनीज भी अपने टीवीज लेके आए हैं। सैमसंग के जितने भी मेजोरिटी टीवीज देखने को मिलते हैं एट के रेजोल्यूशन वाले भी, उनमें भी आपको QLED display देखने को मिलता है। अब यहाँ पर भी देखा तो Xiaomi भी QLED के ऊपर गई है। और यहाँ पे अगर हम QLED के बारे में बात करें तो उस टेक्नोलॉजी को सिंपल कर देना चाहता हूँ। ये क्वांटम डॉट डिस्प्ले होता है, यानी कि जो बैकलाइट यूज की जाती है वो यहाँ पे ब्लू कलर की यूज की जाती है, यानी कि ब्लू कलर की लाइट यूज होती है। उसके ऊपर एक लेयर होती है क्वांटम डॉट की, जो कि जब उस पर लाइट पड़ती है ना तो उसमें से जो कलर्स होते हैं रेड ग्रीन ब्लू, ये कलर एमिट होते हैं और उसके बाद रेगुलर चीज। और जनरली जो QLED पैनल्स आपको देखने को मिलते हैं वो मार्केट में आपको V8 टाइप के पैनल्स होते हैं। अब इसका फायदा ये रहता है कि यहाँ पे आपको जो ब्लैक लेवल होता है वो काफी अच्छा देखने को मिलता है। अब इस टीवी से आप ऐसा ब्लैक लेवल एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इसके अंदर आपको OLED जैसा ब्लैक लेवल मिलेगा। यहाँ पे आपको रेगुलर IPS LCD और LED LCD वाले जो दूसरे टीवीज होते हैं ना, उनसे बेटर जो आपको ब्लैक लेवल्स होते हैं ना वो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और QLED का एक फायदा यहाँ पे ये भी रहता है कि यहाँ पे जो कलर्स होते हैं वो थोड़े एनहांस होते हैं। खास तौर पे जब आप कोई भी SDR वीडियो या फिर HDR में कोई चीज़ देख रहे हो तो यहाँ पे जब कलर थोड़े पॉप आउट करके निकलते हैं ना तो वो काफ़ी अच्छी चीज़ रहती है। तो देखा जाए तो 55,000 रुपीज़ जो उस टीवी का प्राइस है उसके हिसाब से पैनल की क्वालिटी तो आपको डेफिनेटली काफ़ी अच्छी मिल रही है, ऊपर से जो टेक्नोलॉजी मिल रही है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। और इसका एक फ़ायदा ये है कि यहाँ पे आपको कलर थोड़े अच्छे देखने को मिलेंगे। अब कमी के बारे में बात करूँ यहाँ पे तो कमी मेरे को जो लगती है ना वो लगती है कि हर कोई कंपनी अपनी टीवी को प्रीमियम बताती है, फ्यूचर रेडी बनाती है, लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मिस कर जाते हैं, वो होती है लोकल डिमिंग। लोकल डिमिंग दी जाती है लेकिन आपको फुल अरे लोकल डिमिंग जो होती है ना वो नहीं। अब फुल अरे लोकल डिमिंग अगर मिलने लगे इस टीवी में या फिर ऐसे प्राइस पॉइंट पे, ये काफ़ी कमाल की बात होगी। करंटली इंडिया में अगर किसी को फुल अरे लोकल डिमिंग का टीवी खरीदना है, लगभग सोनी का टीवी खरीदना पड़ेगा जो लगभग 80 या 90,000 का आता है। अगर ये टेक्नोलॉजी अगर Xiaomi किसी तरह से 55,000 या 60,000 तक भी ले आते हैं ना, काफ़ी कमाल की चीज़ होती, क्योंकि उससे जो ब्लैक लेवल प्रोड्यूस होते हैं ना वो ओलेड के किए जा सकते थे, और अगर फुल अरे लोकल डिमिंग होती तो। तो यहाँ पे एक है। और वैसे बात करें तो 4K पैनल है ना, इसका जो रिफ्रेश रेट है ना वो है 60 हर्ट्ज। ये एक स्टॉक रिफ्रेश रेट है, कोई वेरिएबल रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिल रहा है, ये बात मैं आपसे क्लियर कर देने वाला हूँ। तो पैनल के बारे में ये बात होगी। इसके साथ ही एच डी आर फॉर्मेट्स के बारे में बात करें, यहाँ पे बहुत अच्छा काम किया कि यहाँ पे आपको सारे जो एच डी आर के पॉपुलर फॉर्मेट्स है वो देखने को मिलते हैं। जैसे बात करें Dolby Vision, H D R ten plus, H D R ten और एच एल जी। अब आप पूछोगे कि इनका कंटेंट कहाँ अवेलेबल है, एक एक करके बता देता हूँ। नेटफ्लिक्स में आपको देखने को मिलता है डॉल्बी विजन का content, yes, H D R ten plus देखने को मिलता है अमेजन प्राइम वीडियो में, यूट्यूब सपोर्ट करता है एच डी आर टेन और एच एल जी को। और बात करें डिज्नी प्लस हॉटस्टार की, तो अगर आपके पास डिज्नी प्लस हॉटस्टार का प्रीमियम सब्सक्रिप्शन है तो वहां पे आप डॉल्बी विजन को भी यूज कर सकते हो और वहां पे कुछ कंटेंट आपको एच डी आर में भी देखने को मिलता है, फोर के में भी देखने को मिलता है। और जनरली जितना कंटेंट एच डी आर में अवेलेबल है ना वो सारा का सारा ऑलरेडी फोर के में अवेलेबल होता है, तो यार कंटेंट की प्रॉब्लम तो खत्म हो जाती है। तो विजुअली पर्सपेक्टिव से बात की जाए तो यहाँ पे काफी अच्छा काम किया है। खरीदना है अगर आपको मूवीज एंजॉय करनी है, एच डी आर का एंजॉय करना है, अच्छी क्वालिटी का पैनल, ये काफी अच्छी चॉइस हो जाता है। लेकिन इसके बाद बारी आती है साउंड की। अब साउंड में देखा तो 6 स्पीकर का सेटअप है, 30 वॉट के हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा क्लेम किया गया कि यहाँ पे आपको कोई भी एडिशनल साउंड बार या होम थिएटर लाने की जरूरत नहीं, क्योंकि ऑलरेडी स्पीकर से काफी ज्यादा पावरफुल है। यार ये बात मेरे को थोड़ी सी अजीब सी लगी, क्योंकि अगर आप डेडिकेटेड सब वूफर लगाओगे तो उसका बेस अच्छा देखने को मिलेगा, अगर होम थिएटर लगाओगे तो आपको सराउंड साउंड देखने को मिलेगी। तो मेरा सजेशन ये रहेगा कि टीवी भले ही रेगुलर पिक्चर के लिए यूज़ की जा सके, मतलब रेगुलर व्यूइंग एक्सपीरियंस के लिए यूज़ कर लो, लेकिन अगर प्रॉपर सिनेमैटिक फील लेना है आपको एडिशनल स्पीकर्स लगानी पड़ेंगे। हो सकता है जो Xiaomi की जो मी साउंड बार आती है उससे बेटर आउटपुट प्रोवाइड कर दे, लेकिन लगता नहीं कि कोई डेडिकेटेड अच्छी हाई क्वालिटी अगर मैं Dolby Atmos compatible sound bar connect करूंगा इससे तो वहां पे इसको चीज रिप्लेस कर पाएगी। ये चीज थोड़ी मेरे को ओवर एग्जरेट लगी। इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे बता देना चाहूंगा कि इस टीवी में आपको डॉल्बी ऑडियो DTS HD का जो फॉर्मेट का सपोर्ट होता है वो देखने को मिलता है, यानी कि डॉल्बी ऑडियो DTS के डिकोडर देखने को मिलते हैं टीवी में। जो चीज देखने को नहीं मिलती वो है डॉल्बी एटमॉस। यस, इस टीवी में आपको कोई भी डॉल्बी एटमॉस देखने को नहीं मिलता है, लेकिन अच्छी चीज़ है कि इसके अंदर आपको eARC का पोर्ट है, और अगर आपके पास एक एडिशनल स्पीकर्स है या फिर साउंड बार है जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करती है, जैसे सोनी के काफी साउंड बार्स आती है, सैमसंग की आती है, एलजी की आती है, जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करती है, तो eARC पोर्ट का यूज करके आप कर सकते हो। तो ये एक अच्छी चीज़ है। तो सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूँ, अगर आप eARC पोर्ट का यूज करके डॉल्बी एटमॉस साउंड बार के साथ या होम थिएटर के साथ कनेक्ट करोगे टीवी को, और टीवी के अंदर जो साउंड आउटपुट होता है वो अगर आप पास थ्रू रखोगे तो डेफिनेटली आप जो एटमॉस कंटेंट होता है ना वो साउंड बार के थ्रू एंजॉय कर पाओगे। यहां तक कि नेटफ्लिक्स के अंदर आप डॉल्बी विजन और डॉल्बी एटमॉस दोनों का मजा साथ में ले सकते हो।
लेकिन अगर आप इंटरनल स्पीकर से डॉल्बी एटमॉस एंजॉय करना चाहते हो, ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। बिल्ट इन स्पीकर में डॉल्बी एटमॉस देखने को नहीं मिल रहा। एटमॉस का मजा एंजॉय करने के लिए आपको एडिशनल स्पीकर जो HDMI eARC port है ना, उसका यूज करके कनेक्ट करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे एक छोटा सा कॉन जो मेरे को लगा ना, वो यहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इसके साथ एक और जो चीज़ यहाँ पे है ना, वो है कि अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आपको HDMI 2.1 देखने को मिलता है और ALLM देखने को मिलता है, यानी कि ऑटो लो लेटेंसी मोड। यानी कि इसके साथ अगर मैं PS5 या Xbox Series X को कनेक्ट करूंगा तो वहां पे क्या होगा कि जो टीवी है ना, ये ऑटोमेटिकली गेमिंग मोड के अंदर चले जाएगा और जो इनपुट लेटेंसी होगी ना वो 5 मिली सेकंड होगी। लेकिन जो HDMI 2.1 का पोर्ट दिया ना, वो मेरे को काइंड थोड़ा सा यूजलेस लगा, क्योंकि जो पैनल है वो 4K 60 हर्ट्ज है, ना कि 4K 120 हर्ट्ज है या फिर 8K भी नहीं है। तो अगर 8K या 4K 120 हर्ट्ज होता तो HDMI 2.1 का थोड़ा ज़्यादा सेंस बनता। और ये भी नहीं पता कि HDMI 2.1 ये फुल बैंडविड्थ वाला है कि नहीं है, क्योंकि HDMI 2.1 के भी मल्टीपल स्टैंडर्ड्स होते हैं। जो हाई बैंडविड्थ होती है उसके अंदर होती है 40 गीगाबिट्स पर सेकंड, वो 8K 60 हर्ट्ज को भी सपोर्ट करता है और वेरिएबल रिफ्रेश रेट को भी। लेकिन ये टेक्नोलॉजीज यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही, तो HDMI 2.1 का अच्छे तरीके से फायदा ये टीवी उठा नहीं पाएगा। यार ये प्रॉब्लम है। अगर इस टीवी में वेरिएबल रिफ्रेश रेट होता तो HDMI 2.1 बहुत ही ज्यादा कमाल की चीज होती। बस यहाँ पे गेमिंग के लिए जो ALM मिल रहा है ना, वो काफी अच्छी चीज है। तो यहाँ पे मैं क्लियर कर देने वाला हूँ। तो एक छोटा सा गिमिक लगा कि HDMI 2.1 की जरूरत नहीं थी, HDMI 2.0 से भी काम चल सकता था और दूसरी चीजों में अगर इन्वेस्ट करते पैसा तो काफी अच्छा और दूसरे टाइप का टीवी देखने को मिलता। खैर ये सारी बातें टीवी के बारे में हो जाती है, बस के OS के बारे में बता देता हूँ। ये एंड्रॉइड टीवी 10 के ऊपर चलता है। इससे पहले मोटोरोला के टीवी देखने थे और Xiaomi की तरफ से पहला टीवी जो out of the box Android TV 10 पे चल रहा है। उम्मीद है Xiaomi जो अपने पुराने टीवीज है उन्हें एंड्रॉइड टीवी 10 का अपडेट दे, काफी काफी सारे जो टीवीज है वो एंड्रॉइड टीवी 9 के ऊपर चल रहे हैं। अब बात की जाए तो सारी ऐप्स का जो सपोर्ट है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है और ऑब्वियसली जितनी भी ये पॉपुलर OTT apps होती है ना, सब के सब आपको इसके अंदर प्री इंस्टॉल देखने को मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर एक पैच वॉल है। अब एंड्रॉइड टीवी की एक अच्छी बात ये रहती है यहाँ पे कि गूगल जो है ना वो अलाउ नहीं करती कंपनीज को कि उसके अंदर वो ज़्यादा छेड़खानी करे, इसलिए Xiaomi चाहकर भी अगर इसमें एड्स वगैरह पुश करना चाहे तो वो नहीं कर सकती। तो यहाँ पे गूगल ने बहुत ही अच्छा काम किया है, इसका क्रेडिट Xiaomi को नहीं गूगल को देना चाहिए। और गूगल ने सिर्फ इतना अलाउ किया कि आप इस टीवी के अंदर अगर आप अपनी ऐप्स डालना चाहते तो वो डाल सकते हैं। यहाँ पे Xiaomi ने पैच वॉल डाला है, जो कि मैं बोलना चाहूंगा कि इंडिया में जितने भी स्मार्ट टीवीज मिलते हैं उनमें से सबसे अच्छा जो कंटेंट एग्रीगेटर है ना वो पैच वॉल है। पैच वॉल के अंदर जितने फीचर्स मिलते हैं या फिर जिस तरीके से कैटलॉग अरेंज होता है और जितनी सारी OTT apps का उसके अंदर सपोर्ट देखने को मिलता है ना, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। और इस मामले में जो टीवी है ना वो दूसरे कंपटीशन के टीवी से आगे निकल जाता है। और अच्छी बात यह है कि इसके अंदर सारे के सारे ऐप्स वगैरह का सपोर्ट है तो कोई इशू नहीं होने वाला। वैसे बता देना चाहूँगा इस टीवी में आपको सिर्फ टू जीबी की रैम देखने को मिलती है। मेरे हिसाब से थ्री जी बी होती है तो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहता, टू जी ठीक है, मैं कहूँगा फ्यूचर रेडी नहीं कह सकते, लेकिन ओकेश कह सकता हूँ। थर्टी टू जी बी स्टोरेज है जो कि काफ़ी अच्छा। जनरली टीवीज़ के अंदर एट जी बी या सिक्सटीन जी बी देखने को मिलता है, ये काफ़ी है। यू एस बी पोर्ट्स है, एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव लगा के स्टोरेज को एक्सपेंड किया जा सकता है। प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो उसमें मीडियाटेक का फ्लैगशिप ग्रेड का प्रोसेसर नाइन सिक्स इलेवन लगा है। यस, मीडियाटेक का नाइन सिक्स इलेवन या एक्सिनोस नाइन सिक्स इलेवन नहीं, पहले ही क्लैरिफाई कर दूं, ये मीडियाटेक का एक स्पेशल चिपसेट है जो कि टीवीज़ के लिए बनाया गया और स्मार्ट टीवीज़ के अंदर एक थोड़ा फ्यूचर रेडी चिपसेट है क्योंकि ये ए वी वन कोडेक को भी सपोर्ट करता है। ए वी वन का फायदा ये है कि आपको टीवी पर अगर आप कंटेंट देख रहे हो तो उसकी क्वालिटी वैसी रहेगी लेकिन डेटा कम यूज़ करेगा। यूट्यूब ए वी वन कोडेक को सपोर्ट करते तो यूट्यूब पे फोर के वीडियो स्ट्रीम करोगे, डेटा कम खर्च होगा, क्वालिटी वैसी मिलेगी। नेटफ्लिक्स इस चीज़ को सपोर्ट करने वाले तो वहाँ पर भी डेटा कम खर्च होगा, क्वालिटी वैसी मिलेगी। ए वी वन कोडेक का ये फायदा है। ये फीचर देखा जाए तो इंडिया में जितने भी टीवीज मिल रहे हैं उसमें शायद इसी टीवी में देखने को मिल रहा है क्योंकि काफ़ी नेक्स्ट जेन फीचर है जो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी ओवरऑल बात करें टीवी मेरे को काफ़ी बैलेंस सा लगा, मतलब इसे बहुत ही ज़्यादा अच्छा, बिल्कुल ही ground breaking game changer TV भी नहीं कह सकते और इसे बिल्कुल ख़राब टीवी नहीं कह सकते। इसे मैं अपर मिड रेंज कैटेगरी कहना चाहूँगा क्योंकि यहाँ पे कुछ डिसीजन इन्होंने काफ़ी अच्छे लिए। QLED पैनल 55,000 में मैं कहूँगा एक डिसेंट चीज़ है। इसकी सेल होगी ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को, कुछ कार्ड वगैरह पे डिस्काउंट वगैरह मिलेगा तो उसके बाद टीवी में थोड़ी और अच्छी वैल्यू मिल सकती है अगर 50 या 51 तक देखने को मिले। इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट फीचर ये लगा कि टीवी के अंदर आपको वैसे ही मी टीवी रिमोट है, लेकिन यहाँ पे आपको क्विक वेक का फीचर मिलता है। अगर टीवी स्टैंड बाय मोड में है तो दोबारा से जो वेक होता है ना वो लेस देन फाइव सेकंड्स के अंदर हो जाता है। ये कुछ अच्छी चीज़ है। और बात की जाए तो अगर किसी को गेम वगैरह खेलने के लिए, कंसोल गेमिंग के लिए टीवी चाहिए फिफ्टी फिफ्टी फाइव थाउजेंड में ये एक अच्छा टीवी हो जाता है। ऑटो लो लेटेंसी मोड के साथ इसको गेमिंग के साथ हम लोग अच्छा कर सकते हैं। कंटेंट व्यूइंग के लिए भी डॉल्बी विजन का सपोर्ट है, वो काफ़ी अच्छा मिल रहा है। और अगर आपके पास कोई एडिशनल स्पीकर्स हैं या फिर कोई भी ऐसा साउंड सिस्टम है जो कि एटमॉस को कंपेटेबल है तो आप डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटमॉस काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। कमी बस एक लगी कि अब मेरे को लगता है कि टीवीज़ के अंदर थोड़े से गिमिकी फीचर्स को हटा के थोड़े प्रैक्टिकल फीचर्स का इंप्लीमेंटेशन किया जाए, जिसके हाई रिफ्रेश या वेरिएबल रिफ्रेश टेक्नोलॉजी या फिर एटलीस्ट जो लोकल डिमिंग फीचर होता है वो देखने को मिले। अब ये जो चीज़ें होती है ना काफ़ी गेम चेंजर वाली बात साबित होगी। अगर मैं कंपेयर करूं इस टीवी को 65 इंच के मी टीवी के साथ जो पिछले साल आया था, ऑब्वियसली हर एस्पेक्ट में एक्सेप्ट साइज ये 55 इंच वाला टीवी बेटर है। अगर मैं कंपेयर करूं उसे दूसरी कंपनीज के, मोटोरोला के टीवी से ज़्यादा बेटर लगा, हाईसेंस के टीवीज और व्यू के टीवी से ज़्यादा बेटर लगा। वही बात करूं वन प्लस के टीवीज के, वन प्लस के टीवीज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे और काफ़ी हद तक इसके बराबर आ जाते हैं। दोनों में काफ़ी कांटे की टक्कर है। अब डिपेंड करता है आप कौन से ब्रांड को पसंद करते हो और क्या चीज़ आपको इधर उधर देखने को नहीं मिल रही, वरना देखा तो दोनों जो टीवीज है ना वो भी काफ़ी इक्वली गुड देखने को मिलते हैं। लेकिन वन प्लस के टीवी जो है ना, जो ऑडियो डिपार्टमेंट होता है, क्योंकि वहां पे आपको 50 वॉट के स्पीकर्स देखने को मिलते हैं और डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिलता है, इसलिए वो आके थोड़ा आगे निकल जाते हैं। लेकिन देखा है तो मी ने एक थोड़ा डिसेंट काम किया है। उम्मीद है कि इनके जो और भी ज्यादा अच्छे हाई एंड टीवीज है या ओलेड टीवी बात कर ले या फिर फुल अरे लोकल डिमिंग वाले टीवीज की बात कर ले, वो भी हमें आने वाले फ्यूचर में देखने को मिलेंगे।
तो वेल, ये बात हो जाती है Mi 4K QLED TV के बारे में। ये टीवी आप लोगों को कैसा लगा, परचेज करना चाहते हो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. Video पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वन में। Good bye.